जब हम नान घर पर बनाते हैं तो वह एक दम मार्केट जैसे नहीं बनते हैं यह रेसिपी देख लो आपके नान एक दम मार्केट जैसे बनेंगे इसमें मैंने कुछ टिप्स और ट्रिक्स बताए हैं मार्केट जैसे नान बनाने के लिए पीछे से भी पूरा सिखा है और आगे से तो आप देगी सकते हैं तो इसको बनाना एक बार तो बनता है तो चलिए रेसिपी शुरू करते हैं और उससे पहले प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब करतीजिए हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब चलिए तवा नान बनाना शुरू करते हैं हमें चाहिए चार-पांच चमच ऑईल आदा कप करड़ एक कप गरम मिल्क धाईस गरम ऐदा एक चमच बेकिंग पाउडर आधी चमच बेकिंग सोड़ा एक चमच जीनी और एक चमच नमक सबसे पहले हमें एक बाउल लेंगे उसमें एक कप दूट डालेंगे दूट जो वो गरम होना चाहिए और अब उसमें हम डालेंगे चार चमच ऑईल और उन दनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अगर आप लोगों को मेरी वीडियोस अच्छी लगते तो चैनल को जुरू सबस्क्राइब करते हैं अब हम लेंगे हाफ कप करड दही और उसमें डालेंगे एक चमच सूजी सूजी जो वो क्रिस्पिनेस बढ़ाएगा नान की और जो दही है वो उससे नान में सॉफ्टने साइगी अब एक बड़ा बाउल लेंगे उसमें हम जो हमने मैदा लिया 200 ग्राम उसे चान लेंगे चानने से जो हमारे नान का रिजल्ट बेटर हैगा क्यों क्योंकि इसमें जो एर प्रड्यूस हो जाएगी बेसिकली जो नान होते हैं वो एक फ्लाट ब्रेड सी होते हैं ज अब बाकी की चीज़े चान लेते हैं नमक, मीठा सोडा, बेकिंग पाउडर और चीनी अब सेंटर में खोल करेंगे और इसमें जो हमने धाई और सूजी जो हमने मिक्स करी थी वो डाल देंगे और इसको अच्छे से पूरे मैदे के साथ मिक्स कर लेंगे अब जो हमने मिल्क और ओयल मिक्स के तो उसको थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे एक साथ बिल्कुल भी नहीं डालना है और अच्छे से एक सॉफ्ट डो लगाना है नान काटा लगाते समय हमें दो बाते ध्यान रखनी है एक तो उसमें थोड़ी खिचावत होनी चाहिए नान काटा जब हम उसे स्ट्रेच करें तो अच्छे से स्ट्रेच हो जाए और सेकिन तिंग जो आटा है वो एक बीस सॉफ्ट होना चाहिए हाड आटा हमें नहीं लग देंगे यह देखो आटा अपने अफ ही लगने लग गया है जो मैदा था वो सारा अच्छे से कंबाइन हो चुका और हमारा एक डो त्यार होने वाला है हमें ऑई लगाकर बावल की सारी साइड स्क्रेन कर लेती हूं क्योंकि अगर मम्मी ने वीडियो देख लिए और यह बरतन गंदा हुआ तो बहुत बोलीगी क्योंकि वह बोलते हैं कि लगना निच्चे कि हमने इस बरतन में आटा गुन है एकदम साफ होना चुका है यह देखिया हमारा सॉफ्ट डो त्यार हो चुका है पहली बार आटा गुनने में मज़ा आ रहे हैं घर पर तबा नान बनाने के लिए नान आटा लगाने की सही टेकनिक तो मैंने आपको बता दी तो चलिए अब देखते हैं इसको फॉमिट कैसे करने हैं अब थोड़ा से ओई लगाकर इसको डैम क्लोथ के साथ धग कर रख देंगे मैंने अवन को गरम कर लिया था और उसमें अपना जो आटा लगाया वह एक घंटे के लिए रख दिया इससे हमारा जो आटा वह अच्छे से फॉर्मेंट हो जाए अब मैंने डो निकाल लिया है अवन में से अब देखाती हूँ मैं आपको हमारा आटा कैसा स्ट्रेच होता है यह देखिए कितना अच्छा स्ट्रेच आया आटे में इस आटा से जो हमारे नान है वो एकदम सॉफ्ट बनेंगे और एकदम मार्केट वाले बनेंगे मैं क्या कर रही हूँ अब इस आटा का बेसव एकदम क्रिस्पी बने मैंने डो से एक पेड़ा बनाया और बाकी जो डो हमारा बचा था उसको वेट क्लोथ से ढखकर रख दिया अब इसको अच्छे से सूखाटा लगा कर बेल लेंगे और थोड़ी सी कलोंजी लगा रही हुँ मैं इसके उपर आप चाहे तो हरा धनिया भी लगा सकते हैं बट मेरा हरा धनिया खतम हो चुका था नान बनाते वक्त हमेर नान को साइड से बेलना है सेंटर से नहीं बेलना क्योंकि अगर हम सेंटर से बेलेंगे तो सेंटर में से तो जो हमारा आटा है वो पतला हो जाएगा और sides में से हमारा जो नान है वो मोटर है जाएगा नान काटा जो है वो थोड़ा stretch करता है तो इसलिए जो हमारा नान है वो हम बड़ा ही बनाएंगे अब नान की back side पर हम थोड़ा सा जो हमने water ready किया है नमक के साथ वो लगाएंगे अब इसको उंगलियों से ऐसे प्रेस कर देंगे जिससे हमारा जो नान है वो अच्छे से फूल जाएगा अब इस नान को ट्रांसफर करते है सीधा गरम तवे पर जो तवा है हमारा बिलकुल hot होना चाहिए एकदम गरम जो पानी वाली साइड है नान की मैंने सबसे पहले वो लगाई यह तवे पर एक मिनट के लिए नान को सीधे तवे पर पकाएंगे और इसके बाद जो हमारा तवा है है वो हम उल्टा कर देंगे मतलब जो नान वाली साइड है हम फ्लेम की तरफ कर देंगे और उसको अच्छे से पका लेंगे नान को हमें लो फ्लेम पर ही सेखना है अब यह देखिए हमारा जो नान है वो ऊपर से तो सेख चुका है अब मैं इसकी आपको बैक साइड भी दिखा देती हूँ यह देखे तो हमारी बैक साइड जो है नान की हो एकदम तेयार है बिल्कुल अच्छे से सिख चुकी है अब दस भी सेकेंड के लिए और सेक लेती हूँ नान को अच्छे से अब हम थोड़ा से बटर लेंगे और नान पर लगा लेंगे यहां पर एक बात का ध्यान रखेगा और या बटर जो है वह तबे पर बिल्कुल भी टच नहीं होना चाहिए उससे क्या होगा अगर हमारा और या बटर तबे पर तच हो जाएगा तो हमारा जो तबा है वह थोड़ा ओईली ग्रीसी हो जाएगा और जब हम पानी वाली साइट से नान को रखेंगे तबे पर वह चिपकेगा नहीं अब मैं गार्लिक नान बना लेती हूँ एक उसके लिए मैंने चॉप गार्लिक को मेल्टेड बटर के साथ मिक्स कर लिया है और अच्छे से उसे बेल लिया है रोलिंग पिन और जो हमारा स्लाब है नीचे का वो पूरा घ्रीसी हो चुक है इससे क्या हुआ मेरा जो ये वाला नान था उसके नीचे वाली साइड पर भी ऑईल लग चुका था बटर लग चुका था तो ये तवे पर नहीं चुपका था तो उसके लिए अब हम क्या करेंगे प्रोसेस हुआ है हम पहले अपना नान अच्छे से बेल लेंगे और उसके पीछे बैक साइड पर वाटर लगा देंगे और फिंगर से नान के हाटे को प्रेस कर देंगे अब जिस साइड पर पानी लगाया था उसी साइड से तवे पर रखेंगे जब मैंने अपना तवा उल्टा करा तो ये देखी है हमारा जो नान है वो तवे से अलग हो गया था तो आप क्या करेंगे एक चमच भरकर हम पानी लगा देंगे तो जो हमारा नान काते है वो पानी से चिपक जाएगा और उल्टा करके हम अपना नान जब सेख लेंगे मैंने वीडियो में आपको इसलिए दिखाईए ये मिस्टेक ताकि आप लोग ये मिस्टेक ना करें और आपके नान अच्छे बने हमारे नान बनकर रेडी है और हमने साथ की साथ दाल मखनी भी रेडी कर ली थी दाल मखनी का लिंक दिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुए तो अगर आपका भी नान खाने का मन है तो एक बर ये रेसिपी जुरूर ट्राइ करें